तो बड़ी खबर दोस्तों यहाँ पे इसी महीने आपको फाइनल कट ऑफ जारी होने वाला है। कितने तारीख को, यहाँ पे हम बात कर रहे हैं रीट लेवल वन को लेकर के, क्योंकि अब दस्तावेज सत्यापन का काम यहाँ पे होने वाला है दोस्तों। तो यहाँ पे जिलेवार सूची को बाद यहाँ पे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन को लेकर के बड़ी अपडेट सामने आ रही है। और दूसरी बात यह कि यहाँ पे बोनस जो मिलने वाला है, क्योंकि यहाँ पे प्रश्नों पर दोस्तों याचिका लगाई गई है, तो बोनस जो मिलेगा केवल याचिकाकर्ता को मिलेगा या सबको मिलेगा। तो यहाँ पे दोस्तों कुछ प्रश्नों पे याचिका लगाई गई थी, तो उस पे यहाँ पे जो हाई कोर्ट का सिंगल बेंच है वो बोनस देने से इनकार कर दिया था, लेकिन बाकी के प्रश्नों पर भी याचिका पर सुनवाई होने वाली है। ये जैसे कि आपका छात्र शिक्षक अनुपात का जो सवाल था, फिर आपका गुजराती भाषा वाला हो गया, जैव विविधता वाला हो गया, तो इस पे बोनस देने से इनकार कर दिया। लेकिन जिस पे बोनस मिलेंगे, जैसे कि हिंदी का एक था आपको डाल्टन प्रणाली का हो गया सवाल, तो इन पे बोनस अगर आपको मिलते हैं तो देखिए ये जो बोनस मिलेगा ना, तो लास्ट में या तो फिर बोनस आपको डायरेक्ट आपको यहाँ पे जो कोर्ट है वो दे दे, या फिर एक्सपर्ट कमेटी उसको ओके करता है तो उसके बाद आपको बोनस मिलता है। लेकिन जो भी होगा, बोनस अगर मिलेगा तो ओवरऑल सबको मिलेगा, इतना समझ जाइए, वो बोनस सबको मिलेगा, क्योंकि वो पूरी तरह से वेरीफाइड हो चुका है कि ये सवाल में ये एरर था और <laughs> ये जो बोनस मिल रहा है वो सबको यहाँ पे दे दिया जाएगा, क्योंकि ये सुनवाई के बाद फाइनल तौर पे ये डिसीजन लिया जाएगा। तो इस बात को लेकर के निश्चिंत रहिए कि बोनस केवल एक ही को मिलेगा। दूसरी बात, यहाँ पे दस्तावेज सत्यापन को लेकर के आपको दो तीन बातें आई थी सामने, जो आपको बता देना चाहता हूँ मैं। पहली बात कि दस्तावेज जो सत्यापन होगा उसमें क्या होगा कि मूल आवेदन से मिलान किया जाएगा। दस्तावेज जो होगा आपका उसका मूल आवेदन से मिलान किया जाएगा और उसमें आपका दसवीं का अंक तालिका, बारहवीं का अंक तालिका भी देखा जाएगा, ठीक है। और ये सब चीज़ें देख लीजिए, मूल आवेदन पत्र हो गया, दसवीं का अंक तालिका, बारहवीं का अंक तालिका, बीएसटीसी आपका हो गया, यहाँ पे अंक तालिका हो गया, ठीक है। और यहाँ पे चरित्र प्रमाण पत्र हो गया, रीट सर्टिफिकेट हो गया, जाति प्रमाण पत्र, मूल निवास प्रमाण पत्र, आय प्रमाण पत्र, जिनका मतलब इनकम ढाई लाख से कम है तो किसी भी वर्ग से है तो यहाँ पे आय प्रमाण पत्र आप बनवाएंगे। और यहाँ पे घोषणा पत्र हो गया, शपथ पत्र, संतान संबंधी घोषणा पत्र, दहेज संबंधी घोषणा पत्र, धूम्रपान संबंधी घोषणा पत्र, SBI account, PAN card, police verification, स्वास्थ्य वेरिफिकेशन, ये आपको नियुक्ति के समय लगेगा, ठीक है। और ये दस्तावेज सत्यापन के समय है ना, ये आपको घोषणा पत्र और ये वाला जो है आपका देख सकते हैं, ये आपका। तो कहने का मतलब है कि डीवी के समय दोस्तों देखिए, डीवी के समय आपका दसवीं का मार्कशीट देखा जाएगा, बारहवीं का भी देखा जाएगा और दस्तावेजों को मूल आवेदन से मिलान किया जाएगा। तो मेरिट में आने वाले अभ्यर्थियों को ऑनलाइन आवेदन की जो हार्ड कॉपी होगी दोस्तों उसको भी लेकर के आनी होगी। तो सबसे पहले आपका एजुकेशन से संबंधित दस्तावेज देखा जाएगा। तो यही सब बातें दोस्तों। और आपका 25-26 मार्च, मार्च के लास्ट जो वीक होता है ना, मार्च का लास्ट वीक, उसमें आपका फाइनल कट ऑफ जारी कर दिया जाएगा, इतना समझ जाइए। उसके बाद आपको अप्रैल में यहाँ पे नियुक्ति देने की पूरी की पूरी यहाँ पे कमेटी बिठाई गई। किसी तरह से आपको अप्रैल में यहाँ पे नियुक्ति दे देना है, क्योंकि यहाँ पे किसी भी प्रकार की सरकार इसमें कोई वो नहीं चाहती है कि इसमें ज़्यादा देरी हो। आप समझ रहे हैं, सरकार बिल्कुल नहीं चाह रही कि इसमें ज़्यादा देरी किया जाए और इसको अप्रैल में नियुक्ति दे दिया जाएगा। अभी आपके गृह जिले में ही आपका दस्तावेज का सत्यापन किया जाएगा। दो गिने अभ्यर्थियों को दो गुने अभ्यर्थियों के समय लिया जा रहा है और दो गुने अभ्यर्थियों को लेने के बाद इसमें पूरी तरह से देखा जाएगा, उनके दस्तावेज को देखा जाएगा, फिर उनमें प्राथमिकता देखी जाएगी किन की मतलब किन का नंबर ज़्यादा है और उससे बहुत सारी चीज़ें देखी जाएगी। उसके बाद जो आ, नंबर के अनुसार देखा जाएगा किनका नंबर ज़्यादा है उनको सबसे पहले प्राथमिकता दी जाएगी। तो इसी तरह से चीज़ें होंगी दोस्तों। तो ये चीज़ें आपको लगभग 20-22 मार्च तक चलेगा, 20 दिन तक लगभग दस्तावेज सत्यापन का काम चलेगा। 25, 26, 27 तक आपका जो है वो फाइनल कटऑफ जारी कर दिया जाएगा और अप्रैल में 15 अप्रैल तक आपका यहाँ पे नियुक्ति दे दी जाएगी। तो चलिए दोस्तों, बस इतना ही, मिलते हैं आपसे के साथ, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। जय हिंद, जय भारत।